ये लगतार बारिश होने के कारण परिहांस गाओ का निचला हींसा एकदम सा अस्त व्यस्त हो गया है जो धान के बीज लोखेत में डाले थे वे एक तम डूब चुका है और पहले तो सुखार के वज़ा से धान का खेती नहीं हो पा रहा था और अब बारिश के पानी के उज़ा से नहीं होगा इस तरह से जो मजदूरा टाइब के लोग है उनका जीवन अस्त व्यस्त हो गया है कितने के घर में चूल है तक नहीं जल रहा है बारिश इतना हो रहा है कि कहीं के वो काम पे नहीं निकल पा रहे है कुछ लोग तो अपना रहने के लिए आशियाना यानि घर भी बनाना चाह रहे थे जो एक दोम से दूब चुका है इस तरह से जीवन लोगों का अस्क वेस्थ हो गया है और बारिश रुकने का नाम भी नहीं ले रहा है